हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग वास्तविक संख्याएँ का प्रश्नावली एक दशमलव एक के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं राकेश कुमार आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप क्वेश्चन देख रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर एक के जितने भी क्वेश्चन थे उसको हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। तो अगर वो वीडियो आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट से आप जाके वहाँ देख सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। अब क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा आपको समझ में आ सके। तो जैसा कि यहाँ क्वेश्चन कहा गया है कि दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। ठीक है, आपको विषम पूर्णांक, धनात्मक विषम पूर्णांक प्रूफ करना है और वो इस रूप में होना चाहिए। ठीक है, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो चलिए क्या करेंगे, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं एल्गोरिथम का जो फॉर्मूला होता है, अगर a बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है, और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो सिक्स है, ठीक है, ये सिक्स क्या है वो देखिए, जैसे इसको हम लोग क्या बोलते हैं, भाज्य बोलते हैं, भाज्य कहते हैं, और बी को क्या बोलते हैं, भाजक, जिससे हम लोग भाग देते हैं। ठीक है, और क्यू हमारा होता है भागफल और ये आर है हमारा क्या, शेषफल। ठीक है, आर क्या है, शेषफल। तो आप यहाँ देखेंगे, अगर हम मान ले कि माना कि माना कि ए जो है, माना कि कोई धन पूर्णांक, ठीक है, कोई धन पूर्णांक ए है, ठीक है, कोई धन पूर्णांक क्या है, ए है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, देख जानते हैं कि बी जो है वो भाजक है, बी क्या है, भाजक है, ए भाज्य है और आर क्या है, शेष है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हम देखेंगे कि ये जो सिक्स दिख रहा है, सिक्स जो है ये भाजक है, सिक्स हमारा जैसे यहाँ पे सिक्स क्यू प्लस वन है, तो क्यू तो हमारा भागफल है, क्यू क्या है, क्यू हमारा भागफल है, और ये क्यू के जस्ट बगल में जो ये गुना में है ये क्या है, भाजक है, मतलब जिससे हम भाग देते हैं, ठीक है। तो अगर हम लिखें ए बराबर सिक्स क्यू और ए बराबर बी क्यू, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो जब हम सिक्स से भाग देंगे तो हमारा शेष क्या आ सकता है, जब कोई धन पूर्णांक में, कोई धन पूर्णांक वो ए मान लिए हैं, इस ए में हम सिक्स से भाग देंगे, ठीक है, क्या करेंगे, सिक्स से भाग देंगे, तब शेष क्या आ सकता है, यानी कि आर बराबर क्या आ सकता है, या तो जीरो आएगा या वन आएगा या टू या थ्री या फोर या फाइव, ये आ सकता है शेष, ठीक है। सिक्स नहीं आएगा क्योंकि सिक्स जब आएगा तो फिर से वो भाग लग जाएगा। तो ये पाँच छः कंडीशन जो है संभावित कंडीशन आर आ सकता है, ठीक है, जब किसी धन पूर्णांक में हम छः से भाग देंगे तो, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि भाजक से छोटा होता है क्या, भाजक से छोटा होता है शेष, ठीक है। तो जब भी शेष आएगा तो भाजक से छोटा ही आएगा, इसलिए जीरो आ सकता है, एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन, चार और पाँच आ सकता है। यानी कहने का मतलब हुआ कि ये जो दिए हुआ है टर्म, जैसे अगर कोई धन पूर्णांक भाज्य हमारे पास ए है और उसमें हम सिक्स क्यू यानी सिक्स से भाग देंगे तो शेष क्या आ सकता है, जीरो आ सकता है, ठीक है। या दूसरे कंडीशन में देखें तो फिर या तो सिक्स से भाग देंगे तो वन आ सकता है, ठीक है, या क्या हो सकता है तो ए बराबर सिक्स क्यू प्लस टू आ सकता है, ठीक है, या ए बराबर सिक्स क्यू प्लस थ्री आ सकता है, या ए बराबर सिक्स क्यू प्लस फोर, या ए बराबर सिक्स क्यू प्लस फाइव, ये आ सकता है, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, इतना तो आ सकता है, या शेष में जीरो आ सकता है, या वन आ सकता है, या टू आ सकता है, थ्री फोर फाइव सिक्स नहीं आएगा क्योंकि सिक्स आएगा तो फिर क्या होगा, भाग लगेगा। अब देखेंगे कि जब हम विषम, विषम क्या होता है, यानी विषम किसको बोलते हैं? वैसी संख्या जिसमें दो का डिवाइड नहीं होता हो, दो से विभाजित नहीं होता हो। तो आप ये देख रहे हैं कितना कंडीशन हुआ, one two three four five six, six condition हुआ जिसमें हमारा आर का वैल्यू, तो चलिए अब इसमें देखना है कि आर का वैल्यू क्या है, जीरो है, और हमको क्वेश्चन में कहा गया है धनात्मक विषम पूर्णांक, ठीक है। तो विषम किसको कहते हैं, वो तो आपको पता ही है कि जिसमें दो से पूरा पूरा डिवाइड हो नहीं हो तो वो हमारा होगा विषम। दो का पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो तो उसको क्या बोलेंगे, विषम बोलेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए कि ए का जो वैल्यू है यहाँ पे हमारा दिया हुआ लिखा हुआ है, इसमें अगर हम दो का डिवाइड लगाते हैं तो ये तो जीरो ख़त्म है। तो यहाँ देखिए इसमें दो, दो का डिवाइड लगाएंगे तो क्या होगा, टू और थ्री क्यू, ठीक है। क्योंकि जब हम सिक्स में दो का डिवाइड करेंगे तो ये तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, पूरा पूरा कट जाएगा। मतलब कहने का हुआ कि ये सम पूर्णांक होगा, क्या होगा, सम पूर्णांक होगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, सम पूर्णांक। उसके बाद आप इसमें देखिए, इसमें दो का डिवाइड लग सिक्स, इसमें तो लग जाएगा, लेकिन आप प्लस वन कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे प्लस वन हो गया है तो ये हो गया आपका, यहाँ तो लग जाएगा लेकिन इसमें नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका विषम पूर्णांक, ये होगा क्या, विषम पूर्णांक, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसमें दो का डिवाइड जब हम करेंगे तो ये होगा टू इंटू थ्री क्यू और प्लस क्या वन, ठीक है। तो ये इसमें तो दो का डिवाइड हो गया, इसमें दो का डिवाइड हो गया तो ये हमारा हुआ क्या, सम पूर्णांक, ये हमारा हो जाएगा सम पूर्णांक, ठीक है, सम पूर्णांक हो गया। और यहाँ देखिए, यहाँ तो इसमें दो का डिवाइड नहीं होगा तो ये होगा हमारा विषम पूर्णांक, विषम पूर्णांक, ठीक है, विषम पूर्णांक हो जाएगा। और इसमें जब हम दो का डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमको विषम प्रूफ करना है, ठीक है, सम नहीं प्रूफ करना है, लेकिन हम दो का डिवाइड लगा करके ये पता कर सकते हैं कि कौन विषम है और कौन सम है। तो यहाँ से हम दो का डिवाइड करेंगे तो ये होगा कितना, थ्री क्यू और प्लस टू, ये आएगा जब हम दो का डिवाइड करेंगे। और ये इसमें दो का डिवाइड नहीं होगा क्योंकि सिक्स क्यू में यहाँ पे तो हो जाएगा लेकिन फाइव में नहीं होगा, तो ये हमारा होगा विषम पूर्णांक, ठीक है, क्या होगा, विषम पूर्णांक। तो बस यही हमको प्रूफ करना था, आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है देखिए यहाँ कि क्या कोई भी हम कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक लेते हैं, ठीक है, और उसमें ये आ सकता है क्या, ये जो दिखाई दे रहा है आपको सिक्स क्यू प्लस थ्री विषम के रूप में, ये हो सकता है क्या, तो वो हो सकता है। और जहाँ पे क्यू जो है वो कोई पूर्णांक है, ठीक है, कोई पूर्णांक है, तो जैसा कि आप देख लीजिए आपका ये तो सम पूर्णांक हो गया और ये देखिए विषम पूर्णांक, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये, ठीक है, ये क्या है, विषम पूर्णांक है।
इसको देख लीजिए, ये वाला पार्ट विषम पूर्णांक हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपका क्या हो गया, विषम पूर्णांक हो गया, और ये हो गया विषम पूर्णांक, ठीक है, ये विषम पूर्णांक हो गया। बाकी सब क्या है, सम पूर्णांक है। आपके क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में भी वही कहा गया है, six Q plus one, six Q plus three और six Q plus five, six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five. तो ये हम प्रूफ कर दिए, ये हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो यहाँ पर जो है आपका सिक्स क्यू प्लस वन और उसके बाद सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव, ठीक है, ये क्या है आपका विषम पूर्णांक होता है, ठीक है, विषम पूर्णांक के रूप के रूप है, ठीक है, ये हो गया आपका प्रमाणित, प्रमाणित हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना यानी कि आर्मी की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूह को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें भी मार्च कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पूछा गया है अधिकतम संख्या, क्या पूछा गया है, अधिकतम संख्या, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि जब यहाँ पे दो संख्या दिया हुआ है, एक यहाँ और एक यहाँ, ठीक है, दो संख्या दिया हुआ है और पूछा है कितना, अधिकतम संख्या। तो जैसे चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें H C F L C M से रिलेटेड बात भी पढ़ना है और पढ़े भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो संख्या दिया हुआ है, ये दोनों का आप एच सी एफ कर लीजिए, क्या कीजिए, एच सी एफ, ठीक है। कैसे वो करेंगे वो देखिए, जैसे इसको जब हम बनाएंगे तो लिखेंगे क्या, उन, उन स्तंभों, उन स्तंभों की अधिकतम संख्या, अधिकतम संख्या H C F, H C F, ठीक है, किसका, 616 और 32 से प्राप्त होती है, से प्राप्त होती है, ठीक है। अब देखिए हम लोग जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, ठीक है, का प्रयोग का प्रयोग, ठीक है, 616 और 32 में करने पर हमें प्राप्त होता है, हमें प्राप्त होता है, ठीक है। तो चलिए, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यूक्लिड का जो विभा यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का जो फॉर्मूला होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। अब हमारे पास दो संख्या है, एक 616 दूसरा 32। अब ये दोनों में जो बड़ा होगा वही हमारा ए का वैल्यू होगा, तो सबसे बड़ा यहाँ लिखेंगे, ठीक है, और बी जो है, बी का जो वैल्यू होगा वो 32 हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें इससे डिवाइड करेंगे। जब डिवाइड करेंगे तो कितना मरतबे में जाएगा, ये चल जाएगा आपका 19 मरतबे में, ठीक है। और 19 मरतबे में जाएगा तो आपका शेष कितना बचेगा, तो शेष आपका बच जाएगा, जब इसको इसमें हम गुना करेंगे तो यानी कि शेष आ जाएगा 8, ठीक है, 8 शेष बच जाएगा। जब ये दोनों को गुना कीजिएगा यानी 32 से इसमें डिवाइड कीजिएगा तो 19 मरतबे में जाएगा और शेष 8 बचेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ जब तक जीरो नहीं, आर का वैल्यू क्या हो, जीरो नहीं हो जाए, जब तक बी जो है भाजक जो है वो एच सी एफ नहीं होता है। तो चलिए फिर 32 को यहाँ पे लेकर के आएंगे और ये आपका हो जाएगा बराबर में शेष जो है वो भाजक बन जाता है। तो कितना हुआ, आठ चौक बत्तीस, प्लस में क्या आया, शेष जीरो, ठीक है। शेष जब जीरो आ गया तो आपका जो ये भाजक है बी, यही हो जाएगा इसका एच सी एफ। तो एच सी एफ क्या होगा, आठ हो जाएगा। एच सी एफ कितना होगा, आठ हो जाएगा। तो हम नीचे लिखेंगे कि इस प्रकार, इस प्रकार 616 और, और कितना बत्तीस, ठीक है, का एच सी एफ कितना है, क्या एच सी एफ आठ है, एच सी एफ कितना है, आठ है, ठीक है। और इसलिए, इसलिए वे आठ के स्तंभों, आठ के स्तंभों में मार्च कर सकते हैं, ठीक है, मार्च कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा तीसरा क्वेश्चन जिसमें आपको ये Solution जैसा कि आप देख रहे हैं ये करना होगा। 616 और 32 का आपको एचसीएफ निकालना है, वही आपका हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। जो आया है कितना, 8 आया है ये। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए तो अगला क्वेश्चन है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या m three m plus one के रूप का होता है, ठीक है। अब सेम जैसे पहले बनाया उसी तरह इसको भी बनाएंगे। तो चलिए इसको करके देखते हैं। तो हमको जो है यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन का प्रयोग करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, यूक्लिड का फॉर्मूला होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब आपको ये ध्यान देना है कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है थ्री एम, तो हमको डिवाइड करना है कितना से, एम से, सॉरी थ्री से। कितना से डिवाइड करना है, थ्री से। जब थ्री से हम डिवाइड करेंगे तो आर बराबर क्या आ जाएगा, जीरो आएगा, ठीक है। एक वन आ सकता है और टू आ सकता है, ये आर का वैल्यू आ सकता है जब हम किसी भाजक में, सॉरी भाज्य में थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास शेष जीरो आ सकता है, वन आ सकता है या टू आ सकता है, थ्री नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि क्या होगा। तो ये हमारे पास आ सकता है संभावित जो है वो ए बराबर थ्री क्यू करेंगे तो शेष हमारा जीरो आ सकता है, ठीक है। उसके बाद ए बराबर थ्री क्यू करेंगे तो प्लस वन आ सकता है और ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू आ सकता है, ठीक है। ये आ सकता है, शेष में जीरो आ सकता है, वन आ सकता है और टू आ सकता है, ठीक है। अब कहा गया है क्वेश्चन में कि पूर्णांक का वर्ग, पूर्णांक का वर्ग मतलब कि ये सब में आपको वर्ग करना है दोनों तरफ, ब-, बराबर के एल एच एस में और आर एच एस में, इधर एल एच एस में और आर एच एस में, फिर इधर एल एच एस में और आर एच एस में, दोनों तरफ वर्ग करना है। तो चलिए वर्ग करते हैं। तो जब इसको हम वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और ये हमारा हो जाएगा थ्री क्यूब का स्क्वायर, ठीक है। इसमें वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर ये होगा थ्री क्यूब प्लस वन का स्क्वायर और इसमें वर्ग करेंगे तो होगा ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यूब प्लस टू का स्क्वायर, ठीक है। ये हमारा वर्ग करने पर होगा, ठीक है।
अब क्या हो जाएगा कि इसका स्क्वायर कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ये ए स्क्वायर बराबर ये हो गया तीन तिहाई नौ, नौ क्यू स्क्वायर, ठीक है। और ये ए स्क्वायर ये आपके पास आ जाएगा, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको तोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा nine Q square plus one square और प्लस क्या होगा टू ए बी, तो टू इंटू ए का मान है थ्री क्यू और बी का जो मान है वो हो गया टू ए बी यानी कि वन, ठीक है, यहाँ से ये होगा। और उसी प्रकार तो जब आप इसको हल कीजिएगा तो ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा नाइन क्यू स्क्वायर प्लस तीन दूना छः, ठीक है, छः यानी सिक्स क्यू और प्लस वन को बाद में कर देते हैं, ठीक है। फिर उसी तरह जब ये तीसरा को करेंगे यहाँ, ठीक है, तो ये होगा ए स्क्वायर और बराबर इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो क्या होगा, ए स्क्वायर यानी कि थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर और प्लस टू ए बी, तो टू और ए है थ्री क्यू और बी क्या होगा इंटू टू, ठीक है, ये हो जाएगा। आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो गया नौ ए स्क्वायर, नौ ए स्क्वायर प्लस ये हो गया क्यू, नौ ए नहीं क्यू, और ये हो जाएगा आपका सिक्स क्यू और सिक्स टू ए बी यानी कि सिक्स नहीं ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व हो जाएगा यहाँ, ट्वेल्व क्यू और प्लस में क्या फोर, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है, इसमें हमको थ्री का डिवाइड करना है, ठीक है, जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं कितना का, थ्री का। तो जब इसमें थ्री का डिवाइड कीजिएगा तो क्या होगा, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा थ्री क्यू, थ्री क्यू, ठीक है, थ्री क्यू का स्क्वायर ये होगा। और यहाँ क्या हो जाएगा, जब इसमें हम थ्री का डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री इंटू ये क्या होगा थ्री क्यू का स्क्वायर और प्लस टू क्यू, ठीक है, टू क्यू और यहाँ पे प्लस वन को बाहर कर देते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जब हम करेंगे थ्री का डिवाइड तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और बराबर यहाँ से थ्री कॉमन करेंगे यानी डिवाइड करेंगे तो ये आएगा थ्री, थ्री क्यू स्क्वायर और प्लस फोर क्यू, ठीक है, फोर क्यू और प्लस, तो ये प्लस में हमारा हो जाएगा इधर फोर, ठीक है। अब आप देखिए कि ये इस इतना को हम अगर m मान ले, यहाँ भी ये हो गया m, क्योंकि ये एक m क्या है, पूर्णांक है, किसी पूर्णांक m के लिए m हमारे पास क्या है, पूर्णांक है, ठीक है, m क्या है, पूर्णांक है, और इधर इतना को क्या मान लीजिए, m मान लीजिए, ठीक है। तो आप क्या देखेंगे यहाँ, यहाँ हो जाएगा थ्री एम ए स्क्वायर बराबर, और ए स्क्वायर बराबर यहाँ थ्री एम हो गया, यहाँ ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, थ्री एम प्लस वन, ठीक है, थ्री एम प्लस वन। तो आ यहाँ हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर three m plus four, three m plus क्या फोर। अब आप देखिए आपको सिद्ध करना था थ्री एम, थ्री एम और दूसरा था थ्री एम प्लस वन, ठीक है। जो हमारा यहाँ क्वेश्चन में कहा गया है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, ठीक है, कोई भी धनात्मक पूर्णांक है उसका वर्ग जो है किसी एम पूर्णांक के लिए थ्री एम आएगा और m plus three m plus one आएगा, ये प्रूफ करके दिखाना था। तो देखिए हम धनात्मक पूर्णांक में एक को मान लिए, ठीक है, यहाँ लिख लीजिए कि माना कि धनात्मक पूर्णांक, ठीक है, पूर्णांक ए है, धनात्मक पूर्णांक क्या है, ए है, तो हम ए को धनात्मक पूर्णांक मान लिए और हम किसका, यूक्लिड विभाजन का प्रयोग करके जो है ये कंडीशन ला ला, ला करके और क्या किए, यहाँ पे प्रूफ कर लिए। तो ये हमारा m एक धनात्मक पूर्णांक है, तो ये आ गया हमारा, इसको m मान लेते हैं तो थ्री एम हो जाएगा और ये थ्री यहाँ पे और ये क्या हो गया, m हो गया, आप प्लस में क्या वन, ठीक है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, ये हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन। इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम लोग वर्ग पढ़े थे, यहाँ पे क्या है, घन, ठीक है। घन करेंगे तो क्या nine m, nine m plus one या नाइन एम प्लस एट के रूप का होता है, ठीक है। तो ये हमको प्रूफ करना है। तो चलिए करते हैं। फिर उसी प्रकार मान लीजिए कि माना कि, माना कि कोई धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक ए है, ठीक है, कोई धनात्मक पूर्णांक क्या है, ए है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका, ठीक है। क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये होता है, ठीक है। अब हमारे पास देखिए क्यू करने के लिए कहा गया है घन, ठीक है, पूर्णांक का घन, किसी धनात्मक पूर्णांक का क्या करेंगे, घन करेंगे, ठीक है। तो चलिए करते हैं, वो देखते हैं कैसे होगा। तो ये हमारा रहा ए बराबर क्या लिखेंगे, तो वो हम लिखेंगे ए बराबर बी क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो डिवाइड करना है वो नाइन से करना है, ठीक है। कितना से करना है, नाइन से करना है। चलिए तो देखिए यहाँ पे नाइन लिखा हुआ है। अगर हम इसी का मल्ट इसी का जो एक खंड लेते हैं तीन, ठीक है, जिसको हमको कैलकुलेशन करने में आसान होगा, तो इसी का एक खंड लेते हैं तीन, उसका क्यूब करके देखते हैं, ठीक है, उससे भी हमको ये प्रूफ हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। जैसे हम यहाँ पे b बराबर जो है वो तीन ले लिए, ठीक है, b बराबर कितना ले लिए, तीन, तो r का मान जो है जीरो आएगा, वन आएगा और टू आ जाएगा, ठीक है। छोटा सा लिए हैं क्योंकि ये कैलकुलेशन करने में जो है वो आसान हो जाएगा। तो ये होगा हमारे पास। अब देखिए क्या करेंगे, a बराबर बी क्यू प्लस आर. चलिए पहला क्या हो जाएगा कि a बराबर हो जाएगा थ्री क्यू अब प्लस क्या जीरो, ये हो सकता है। दूसरा a बराबर थ्री क्यू प्लस वन और तीसरा a बराबर थ्री क्यू प्लस टू, ये है हमारे पास। अब करना क्या है कि दोनों तरफ जो है वो क्यूब करना है, ठीक है, दोनों तरफ क्या करना है, क्यूब करना है। तो लिख दीजिए दोनों तरफ घन करने पर, घन करने पर, ठीक है। चलिए तो करते हैं, घन मतलब क्यूब कर दीजिए, ए का क्यूब बराबर इधर क्या हो जाएगा थ्री क्यू का क्यूब। दूसरा कंडीशन में क्या है, ए का क्यूब बराबर ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन का क्यूब, और तीसरा कंडीशन में है ए क्यू बराबर ये हो जाएगा थ्री क्यू प्लस टू का होल, ठीक है। दोनों तरफ क्यूब कर दिए। अब इसको सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ए क्यू बराबर ये हो गया सत्ताईस क्यू का क्यूब, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा ये देखेंगे यहाँ पे ए क्यूब बराबर हो जाएगा, जब इसको ए प्लस बी के होल के ऊपर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यूब का क्यूब और प्लस वन का क्यूब, ठीक है, वन का A cube plus B cube plus क्या हो जाएगा नाइन क्यू, ठीक है, नाइन क्यू और इसके गुना में हो जाएगा थ्री क्यू प्लस वन। अगर आपका ये फॉर्मूला याद होगा तो आप यहाँ से ये देख सकते हैं। और यहाँ ए क्यू बराबर ये क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यू का क्यूब प्लस टू का क्यूब एट, ठीक है, यानी A cube plus B cube, अब प्लस ये हो जाएगा थ्री थ्री थ्री, उसके बाद क्या, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना, बारह तिहाई छत्तीस, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा छत्तीस क्यू और यहाँ पर होगा थ्री क्यू प्लस टू, अंदर में ए प्लस बी होता है, ठीक है, तो ये हो गया। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे, ये इसको कर लीजिए, तो ए क्यू ये हमारा क्या होगा यहाँ से, तो ये जब करेंगे तो ये होगा ट्वेंटी सेवन का क्यूब प्लस वन और प्लस इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस, ठीक है, सत्ताईस Q square, twenty seven Q square और plus nine Q, nine Q, ठीक है। इधर देख लीजिए ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यू प्लस ये कितना हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ क्यू स्क्वायर अब प्लस छत्तीस दूना बहत्तर क्यूब अब प्लस में क्या आठ, ये होगा। अब देखिए अब क्या करेंगे, इसमें से हम कॉमन करेंगे कितना, नौ कॉमन करेंगे, तो नौ कॉमन करेंगे यानी नौ से डिवाइड करेंगे। यहाँ देख लीजिए यहाँ कितना से कहा गया है, नौ से कहा गया है, ठीक है, nine M nine M plus one nine M plus eight. तो चलिए नौ को डिवाइड करेंगे तो ये होगा हमारा थ्री क्यूब का, थ्री क्यूब का क्यूब, ठीक है, ये हो जाएगा। उसके बाद जहाँ जब हम इसमें नौ का डिवाइड करेंगे तो ये होगा थ्री क्यूब का क्यूब और प्लस, ठीक है, प्लस ये होगा थ्री क्यू स्क्वायर और प्लस यहाँ हो जाएगा कितना नाइन यानी कि क्यूब और ये प्लस वन रहेगा बाहर, ठीक है। इसमें भी नौ कॉमन करेंगे तो ये होगा थ्री क्यूब का क्यूब प्लस ये हो गया कितना बारह क्यू स्क्वायर और प्लस आठ क्यू और इस आठ को कर दीजिए बाहर, ठीक है। तो ये देख रहे हैं, अब इतना को हम m मान ले, ये हमारा m पूर्णांक हो गया और ये हमारा m पूर्णांक हो गया, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे नाइन एम, ये हो जाएगा नाइन एम प्लस वन और ये हो जाएगा नाइन एम प्लस में क्या एट, ठीक है। यही हमको प्रूफ करना था, तो यहाँ देख लीजिए nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट, ठीक है। तो हमारा यहाँ भी आ गया नाइन एम, ठीक है, नाइन एम प्लस वन और नाइन एम प्लस एट, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया, जो प्रूफ करने के लिए बोला गया। कम से कम आप इस, इस वीडियो को दो बार, एक से दो बार देखिएगा, एक ही बार अगर ध्यान से देखिएगा तो आपको पूरा अच्छी तरह से समझ में आएगा, क्योंकि एक ही टाइप के तीन क्वेश्चन थे, ठीक है। तो ये था हमारा पांचवा क्वेश्चन एक्सरसाइज एक दशमलव एक के, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर, शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, तो शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।